नगर के समीप स्थित ग्राम हतोड़ा में राजा महाराज के मार्गदर्शन में 11 मई से 21 मई तक श्री तुलसी पीठाधीश्वर जगत गुरु श्री राम भद्राचार्य जी की वाल्मीकि रामायण कथा और दो सौ इक्यावन कुंडीय महायज्ञ संपन्न होने जा रहा है। आज आयोजन समिति के प्रमुख राजा महाराज के द्वारा एक प्रेस वार्ता रखी गई, जिसमें उन्होंने आगामी कथा के बारे में बताया। उन्होंने बताया कि लगभग 100 बीघा जमीन में पूर्ण प्लान तैयार कर लिया गया है। जगत गुरु राम भद्राचार्य जी का नाम देश के बड़े संतों में आता है, जिसको देखते हुए पूरे आयोजन पर प्रशासन अपनी पैनी निगाह बनाए हुए है। पूर्व में व्यवस्थाओं की दृष्टि से तीन स्तर पर प्रशासन आयोजन समिति के साथ बैठक भी कर चुका है। एक बैठक में विदिशा जिले के जिलाधीश उमाशंकर भार्गव, पुलिस अधीक्षक दीपक शुक्ला एवं अन्य अधिकारियों की उपस्थिति रहे, जिसमें निर्णय लिया गया कि कथा स्थल एवं यज्ञ स्थल की दूरी अधिक है, इसके लिए कथा स्थल और यज्ञ स्थल समीप होने चाहिए। साथ ही उन्होंने बताया कि प्रशासन और आयोजन समिति का उद्देश्य पूर्ण आयोजन शांतिपूर्ण रूप से संपन्न कराना है। साथ ही धार्मिक आयोजन में पधारने वाले श्रद्धालुओं को सुगमता से कथा एवं यज्ञ स्थल तक लाने के लिए दिन रात मेहनत कर रहे हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि इस कथा में देश में प्रसिद्ध बागेश्वर धाम के पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री एवं अनिरुद्ध आचार्य महाराज भी आ सकते हैं। साथ ही कई बड़े संत एवं वीआईपी लोग भी आ सकते हैं। प्रशासन भी इसकी व्यवस्था कर रहा है।
होगा। तो हमारा एक दृष्टि भी है कि यज्ञ भूमि के साथ में अन्य जो लोग हैं जिन्होंने यज्ञ किया है वो अपने क्षेत्रों में एक एक पीपल और नवग्रह की लकड़ियाँ जरूर लगाएं। ये हमने, आपने बहुत अच्छा प्रश्न किया, आपने हमें इस विषय को थोड़ा सा जागृत कराया, इससे हम आपकी प्रशंसा करते हैं कि हमारा यही भाव है कि जितनी भी नवग्रह की लकड़ियाँ जो हमें यज्ञ में रखती हैं वो साथ में यज्ञ भूमि के साथ में अपने अपने गांव क्षेत्रों में नवग्रह की लकड़ियाँ जरूर लगाएं, जिससे ये क्षति को रोका जाए। हम जो है पाँच हज़ार के लगभग कलशों को लेकर निकालें। अब सभी लोगों को अवगत है, नगर में दुर्गा वाहिनी जो बहनें हैं उन्होंने भी सब में प्रचार कर रखा है। कई समितियां इसके लिए प्रचार कर रही हैं और उनका ही, उन्होंने ही अनुमान लगाया कि महाराज जी हमने सब लोगों को अवगत करा दिया है, अधिक से अधिक संख्या में जो है लोग कलश यात्राओं के लेकर निकलेंगे। इसमें
कितनी वेदी बनाई गई है?
इसमें दो सौ इक्यावन वेदियों का निर्माण करा गया है।
जगत गुरु जी के आगमन की क्या तैयारियां हैं, कितनी तारीख को जगत गुरु जी नगर में पधारेंगे और कहां से उनकी शोभा यात्रा कहां निकाली जाएगी?
जगत गुरु भगवान जो है तेरह तारीख को निकाले आएंगे, तेरह तारीख को अपने नगर में आ जाएंगे। चूँकि सिलवानी में भी हमें आमंत्रित हैं, तो अभी बात हुई थी रामकृपाल जी शर्मा जी से, तो महाराज जी आप आ, यहाँ आ जाइए। तो तेरह तारीख को नगर में यहाँ उनका आगमन होगा और उनकी शोभा यात्रा नौलखी मंदिर से निकाली जाएगी और चौदह तारीख को, चौदह उसका समय रहेगा आठ बजे से तैयारी हो जाएगी।
कितनी तारीख को निकाली जाएगी? उसका क्या समय रहेगा, क्या
लगभग आप जानते हैं गंज बासौदा शहर नौ दस तो बज ही जाते हैं, तो कम से कम नौ दस बजे के करीब शोभा यात्रा निकाली जाएगी।
पानी की व्यवस्था क्या रहेगी?
पानी की व्यवस्था के लिए कलेक्टर महोदय ने 25 टैंकरों की व्यवस्था के लिए आश्वासन दिया है और नगर पालिका से जो टैंकर रहेंगे वो आ जाएंगे, लेकिन कलेक्टर महोदय यहाँ पे आश्वासन दे के गए हैं कि 25 टैंकर जो हैं प्रतिदिन यहाँ उपलब्ध रहेंगे 11 तारीख से।
जनप्रतिनिधि यहाँ के और शासन प्रशासन की तमाम पूरी व्यवस्थाओं से आप खुश हैं पंडित जी?
जनप्रतिनिधियों का कैसा सहयोग मिल रहा है?
जनप्रतिनिधियों का सहयोग जो है वो समय समय पे मीटिंग ले लेते हैं और अभी तो जो सहयोग मिलना चाहिए वो मिल रहा है, लेकिन आप सब लोग अवगत हैं इस विषय से, इसलिए इस विषय को थोड़ा सा हम धार्मिक कार्य के दृष्टि से ज़्यादा ना कुछ नहीं कहेंगे,
दूसरा महाराज जी, इतना बड़ा आयोजन हो रहा है, इसके समकक्ष अगर कोई आयोजन होता है तो आप मानते हैं कि आयोजन प्रभावित होते हैं इस वजह से?
मतलब दूसरा कोई आयोजन हो।
हाँ, साथ में एक और कथा हो रही तो उसको आप किस रूप में देखते हैं?
देखिए, अब ये तो सनातन धर्म का कार्य है, लोग अपने अपने दृष्टि से ये कार्य कर रहे हैं, हम इस विषय को नहीं बोलेंगे क्योंकि एक छोटा व्यक्ति है तो वो भी विवाह कर रहा है, एक बड़ा व्यक्ति वो भी विवाह कर रहा है, विवाह तो होना है निश्चित है, तो यज्ञ आदि कर्म तो होते रहते हैं, इससे प्रभावित होने से कोई मतलब नहीं है। विवाह में जाते सभी लोग हैं कि एक व्यक्ति एक, एक उसके विवाह में कोई नहीं जाए, तो इस चीज़ से कोई मैं मेरा मानना है कि इस विषय में कोई ऐसा भाव नहीं रखना चाहिए कि एक आयोजन से दूसरा आयोजन कोई प्रभावित हो।
ठीक।
तकरीबन कितने लोगों की यहाँ पे आने की संभावना?
तैयारी को लेकर जो तैयारियां चल रही हैं तो कहाँ तक तैयारी होगा और किन किन लोगों को आमंत्रण दिया कार्यक्रम को?
कार्यक्रम की तैयारी सुचारू रूप से चल रही है, लेकिन थोड़ा सा क्या हुआ कि बरसात का मौसम देखते हुए स्थान परिवर्तन के कारण थोड़ा सा स्लो माहौल हो गया है। जहाँ तक की बात है कि डूम पहले से तैयार हो चुका था, लेकिन कलेक्टर महोदय और अन्य व्यवस्था के कारण पानी गिरने के, क्योंकि ये सबसे विषय विषय बहुत बड़ा है जगत गुरु का, क्योंकि हमारे नगर में प्रथम बार उनका आगमन हो रहा है, इसी कारण देखकर जगह परिवर्तन के कारण थोड़ा सा माहौल स्लो है, लेकिन सुचारू रूप से बाकायदा मिस्त्री लोग लगे हुए हैं। हाइड्रा वगैरह की थोड़ी सी असुविधा लगती है, लेकिन उपलब्ध हो जाता है समय के अनुकूल ना होने के कारण। हाँ, चल रही है सुचारू रूप से तैयारियाँ, और तैयारियों में सभी लोग अपनी अपनी व्यवस्थाएं संभाले हुए हैं, समय समय पे अपना अपना योगदान सभी लोग कर रहे हैं। जो नगर के लोग हैं, अन्य ग्रामीण क्षेत्र के लोग भी वेदियाँ बनवा रहे हैं, तो सारे काम चल रहे हैं। और
प्रशासन का कितना सहयोग मिल रहा है इस कार्यक्रम को लेकर?
प्रशासन विधिवत इस सारी जानकारियों का जायजा ले रही है, समय समय पर आकर सही रूपरेखा देख लेती है और जो भी लगता है उनको वो पूर्ति करने की प्रयास कर रही है।
हज़ारों की संख्या में बल्कि लाखों की संख्या में लोग इकट्ठे होने जा रहे हैं इस आयोजन में। प्रशासन ने क्या सुविधाएँ या क्या यहाँ पर उनकी सुरक्षा की व्यवस्थाएँ की हैं?
चूँकि कलेक्टर महोदय आए थे तो उन्होंने सारी व्यवस्थाएँ तो सुचारू रूप से सबको निर्देश दे दिए हैं और तुरंत प्रशासन के सुबह से ही फ़ोन निरंतर आ रहे हैं। एस डी एम ऑफिस से भी फ़ोन आ रहा है, आज जो है क्राइम ब्रांच के माध्यम से ही फ़ोन आया था। तो प्रशासन निरंतर अपनी जो है ना पूरी व्यवस्था बनाने के लिए पूरी तैयार है, खड़ी है। तो जिस समय आयोजन प्रारंभ होगा उसके पूर्व से ही प्रतिदिन समय सीमा पे आके वो जायजा लेके चली जाती है।
महाराज जी 11 तारीख से कार्यक्रम का शुभारंभ है, कलश यात्रा है, तो कलश यात्रा कहाँ से कहाँ तक निकाली जाएगी, पूर्ण कार्यक्रम है क्या, एक विस्तार से आप पूरा बताएं।
हाँ, कार्यक्रम ये जो है बालाजी धाम हथौड़ा के माध्यम से हो रहा है। सिद्ध श्री हनुमान जी महाराज जी का स्थान है, वहीं से कलश यात्रा निकाली जाएगी। जो गांव के अंदर प्राचीन मंदिर है वहाँ दोपहर में प्रायश्चित स्नान होंगे। सभी लोग जानते हैं यज्ञ में प्रायश्चित स्नान के पश्चात कलश यात्रा दोपहर के समय बारह एक बजे के करीब यजमान आ जाएंगे और इसके पश्चात जो है चार बजे साढ़े चार बजे करीब ग्राम हथौड़ा मंदिर से कलश यात्रा निकलेगी और जो आपको पता है यज्ञ स्थल तक आई। मंदिर निर्माण में, राम मंदिर निर्माण में सबसे बड़ी भूमिका उनकी रही है। तो हम जानते हैं कि हमारे लिए वो एक देव स्वरूप हैं और एक ईश्वर के ही अवतार है। तुल आज कली काल के तुलसी खाए जाते हैं। तो उनकी बात जो है सब लोग जानते हैं कि उनके विषय में कितनी भीड़ भाव रखते हैं, क्योंकि हमारा नगर जो है गंजबासौदा संतों की भूमि रही है। यहाँ एक से बढ़कर एक सिद्ध संत हुआ है और उस संत के पीछे पूरा शहर दौड़ता है। तो आप खुद ही अनुमान लगा लीजिए कि हमारे नगर में यहाँ कितनी भीड़ आ सकती है। तो ये तो लाखों में इसकी संख्या जा सकती है, ये स्वाभाविक भाव है हमारा।
जगत गुरु जी के अलावा और कौन कौन से साधु संत महात्मा जो आसपास से आना स्वीकृति दी है आने की?
जिन्हें अपनी स्वीकृति दी है यहाँ आने की, कहाँ के महामंडलेश्वर।
देखिए, जगत गुरु जी के साथ में हमने बागेश्वर सरकार से भी निवेदन करा था, तो उनका शेड्यूल जो है बन जाएगा, तो जगत गुरु जी के आने के पश्चात ही मालूम पड़ेगा। साथ में आचार्य जो है आप जानते हैं, अपने अनिरुद्ध आचार्य जी से भी बातचीत हुई थी, उनका शेड्यूल बनता है तो अनिरुद्ध आचार्य जी का भी आगमन हो सकता है। संभवतः वो उनका भी कथा चल रही है तो उनके विषय में वो उन्होंने पूर्ण तरीके से अभी नहीं बताया, आजकल में उनका फ़ोन आ जाएगा यदि उनका आना निश्चित होगा तो। और भी जो हमारे क्षेत्रीय संत हैं वो सभी क्षेत्रीय संत आमंत्रित पूर्व से ही हो चुके हैं, उनका आना तो तय ही है। और विशेष जो है आ, हमारे महाराज श्री राम मनोहर दास जी ने भी अयोध्या में जो महामंडलेश्वर हैं उनको भी आमंत्रित किया है। और आगे जो है आप सभी लोग जानते हैं कि संत तो जब आयोजन होता है तो संतों का आगमन तो उसमें निश्चित ही है, तो इसकी कोई गणना नहीं।
सचिन दीक्षित की रिपोर्ट।